साथ औगुणों पर भी ध्यान दीजी कि हमारे अंदर नेगेटिव पॉइंट क्या है हर वेक्ति चाहता है कि मेरी प्रसंसा हो मेरा सम्मान हो और सभी लोग चाहते हैं कि मुझको लोग अच्छा कहें एक औगुण आपकी कीमत को कम कर देता है और संत कवीर कहते हैं कि मानुस तेरा गुण बड़ा है मनुस्य तेरा गुण ही बड़ा है तू बड़ा नहीं है ना तेरा सरीर बड़ा है तेरे सरीर से तो हांती का सरीर बहुत बड़ा है पर चरण की पूजा जब होती है तो मनस्य के चरण की पूजा होती है हाथी के चरण पूजे नहीं जाते है भगवान राम थे मनस्य की रूप में ही थे कृष्ण भगवान का रूप देखो तो मनस्य का रूप है और कोई भी शंत आपको दिखेगा तो मनुष्य की रूप में दिखे लेगा मानों की रूप में हम आप सब दिखाई देते हैं लेकिन कुछ लोग मानों से महा मानों बनते हैं कुछ मानों से विकास करके देव मानों बनते हैं और कुछ मानों के धरातल से नीचे गिर करके दानों बन जाते हैं और कुछ लोग मानों के मानों ही रह जाते हैं आप मानों के मानों रहेंगे कि मानों से देव मानों महा मानों बनेंगे अगर देव मानों बनना है तो सत्संग की प्रभाव की जरूरत है अगर दानों बनना है तो कुशंगत में गिरने की जरूरत है कुशंग तुम्हें दानों बना देता है और सत्संग तुम्हें महा मानों बना देता है सत्संग किसे कहते हैं